Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम करंट अफेयर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है डेज एंड थीम। अक्सर इस टॉपिक से हमें एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो जितने भी 2023 के महत्वपूर्ण डेज एंड थीम हैं, इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो लेक्चर को अंत तक जरूर देखिए। यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारी Crazy GkTrick की एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है एग्जाम में ये क्वेश्चन। तो इसका आंसर हो जाएगा 9 जनवरी। ठीक है, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। आप जानते ही होंगे, इसी दिन 1915 में, 1915 में जो हमारे राष्ट्रपिता हैं महात्मा गांधी, ये दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौटे थे और इन्होंने भारत वापस आकर के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था और महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इसमें। तो इसी के चलते हम भारतीय प्रवासी दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। यदि हम थीम की बात करें कि 2023 की थीम क्या थी, विषय क्या था, तो प्रवासी अमृतकाल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय है, ये इस बार की थीम थी, आपको याद रखना है। ठीक है, इसका प्रारंभ कब से हुआ था? तो 2003 से हमने इसको सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया था। इसके अलावा जो इस बार का 17वां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन था, ये मध्य प्रदेश सरकार की साझेदारी से 8 से 10 जनवरी 2023 तक इंदौर में आयोजित हुआ है। ठीक है, तो इंदौर मध्य प्रदेश में इस बार का प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन हुआ है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इस सम्मेलन में लगभग 70 विभिन्न देशों के 3500 से अधिक प्रवासी सदस्यों ने सम्मेलन के लिए रजिस्ट्रेशन किया था। ठीक है, तो ये अन्य डिटेल भी याद रखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा 10 जनवरी। 10 जनवरी को हम विश्व हिंदी दिवस या फिर वर्ल्ड हिंदी डे के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। इसके अलावा हिंदी दिवस की यदि हम बात करें जो हम भारत में सेलिब्रेट करते हैं, तो ये 14 सितंबर के दिन सेलिब्रेट करते हैं, ये बात भी आपको याद रखना है। ठीक है, विश्व हिंदी दिवस की बात करें 10 जनवरी और भारत में जो हम हिंदी दिवस सेलिब्रेट करते हैं यह 14 सितंबर के दिन सेलिब्रेट करते हैं, आपको याद रखना है। चलिए थोड़ा हम डिटेल देखते हैं। हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। पूरे विश्व में हिंदी को हिंदी को बढ़ावा देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग हिंदी बोलें, तो इसी उद्देश्य से हम हिंदी दिवस को मनाते हैं विश्व में। इसके अलावा इस बार की थीम क्या थी 2023 की, तो हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा की महत्ता भूले। ठीक है, तो ये इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। इसके अलावा हिंदी सम्मेलन जो होता है ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि हम पहला विश्व हिंदी सम्मेलन बात करें तो 10 जनवरी 1974 को नागपुर में इसका आयोजन हुआ था। तब से इस दिन को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। ठीक है, 2018 में मॉरिशस में पोर्ट लुइस में विश्व हिंदी सचिवालय भवन का उद्घाटन किया गया और भारत के तात्कालिक प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 10 जनवरी 2006 को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूँगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy GkTrick की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, इन कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट की भी फैसिलिटी मिलती है और आपको डिफरेंट फाउंडेशन बैच भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर डिफरेंट कोर्सेज आपको ज्योग्राफी के मिल जाते हैं, तो आप मेरे कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। जीएस फाउंडेशन पढ़ना चाहते हैं तो आरंभ बैच है हमारा, आपको जीएस फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करना है तो आप ये वाला बैच अवेल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए डीएससीजीटी कूपन कोड को अप्लाई करना ना भूलें। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है 12 जनवरी को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं हम 12 जनवरी को। जो स्वामी विवेकानंद हैं इनकी जयंती है 12 जनवरी, इस दिन को हम युवा दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, आपको याद रखना है। इसके अलावा थीम की यदि हम बात करें 2023 की, विकसित युवा और विकसित भारत इस बार की थीम थी, आपको याद रखना है, ठीक है। भारत सरकार द्वारा 12 जनवरी 1984 से स्वामी विवेकानंद की जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की गई थी। स्वामी विवेकानंद जो आज भी देश के लाखों युवाओं के प्रेरणा स्रोत हैं और भारतीय इतिहास के सबसे प्रभाव, प्रभावशाली नेतृत्वकर्ताओं में से एक हैं। तो इनके बारे में आपने हिस्ट्री में पढ़ा ही होगा, ठीक है। स्वामी विवेकानंद की यदि हम बात करें तो वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु थे, ठीक है। इनका जो बचपन का नाम था, वास्तविक नाम था, जो इनका वास्तविक नाम था वो नरेंद्र नाथ। इसके अलावा 1893 में शिकागो में जो विश्व धर्म महासभा हुई थी वहाँ पर इनका भाषण काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था, ठीक है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी याद रखनी है इनके बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन है 25 जनवरी को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं 25 जनवरी को, ठीक है। देखिए भारतीय निर्वाचन आयोग ने 25 जनवरी 2023 को 13वां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया है और थीम और आदर्श वाक्य क्या था? तो nothing like voting, I vote for sure, ठीक है। और हिंदी में यदि हम बोलें तो वोटिंग बेमिसाल है, मैं अवश्य वोट देता हूँ, ठीक है। तो ये इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। देखिए भारतीय निर्वाचन आयोग जो है इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, ठीक है। तो, तो इसी की स्थापना डेट को चिन्हित करने के लिए वर्ष 2011 से प्रतिवर्ष देश भर में यह दिवस हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य विशेष रूप से नए मतदाताओं को नामांकन के लिए प्रोत्साहित करना, नामांकन संबंधी सुविधा प्रदान करना और इसमें वृद्धि करना इसका उद्देश्य है, आपको याद रखना है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस को हम सेलिब्रेट करते हैं या फिर मनाते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसका उद्देश्य क्या है? तो दुनिया भर के जो वन्यजीव हैं और जो वनस्पतियां हैं इनके बारे में जागरूकता को बढ़ाना इस दिवस को सेलिब्रेट करने के पीछे उद्देश्य है, आपको याद रखना है। थीम और आदर्श वाक्य क्या था? तो इसको हम थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो partnership for wild life conservation इसका इसकी थीम या फिर आदर्श वाक्य था, आपको याद रखना है। आपको याद रखना है, हिंदी में बोलें तो वन्यजीव संरक्षण के लिए साझेदारी, ठीक। इसके अलावा वर्ष 2013 से 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं या फिर इसका आयोजन करते हैं, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, 8 मार्च को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, तो या फिर इंटरनेशनल विमेन डे जो है इसको हम 8 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं, आपको याद रखना है। तो देखिए इस दिन को सेलिब्रेट करने के पीछे उद्देश्य क्या है? महिलाओं को समाज में बराबरी देना, लोगों को उनके अधिकारों को लेकर के जागरूकता फैलाना, इसके मकसद से हम इसको अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं 8 मार्च को, आपको याद रखना है। इसके अलावा यदि हम थीम की बात करें 2023 की, तो digital innovation and technology for gender equality इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। हिंदी में बात करूं तो डिजिटल लैंगिक समानता के लिए नवाचार और प्रौद्योगिकी, ठीक है, तो थीम याद रखिएगा। डेज भी पूछ लेता है, थीम भी इंपॉर्टेंट है। 1911 में डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी में पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस सेलिब्रेट किया गया था, ठीक है, 2011 में, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। इसके बाद 8 मार्च 1975 को संयुक्त राष्ट्र ने महिला दिवस को आधिकारिक तौर पर मान्यता दी। इसके बाद से ही हर साल इस दिन को एक स्पेशल थीम के रूप में, इसके बाद से ही इस दिन को एक स्पेशल थीम के साथ मनाना शुरू किया गया, ठीक है। तो ये सारी डिटेल याद रखिए, महत्वपूर्ण है। देखिए इसके अलावा इस डे देखिए इसके अलावा इस दिन का यदि हम इतिहास की बात करें कि जो महिला दिवस हम सेलिब्रेट करते हैं इसके पीछे एक ऐतिहासिक दिन भी है कि 1908 में न्यूयॉर्क में एक रैली हुई थी, इसका अहम योगदान है जो ये हम डे सेलिब्रेट करते हैं। इस दिन क्या हुआ था, 12 से 15 हज़ार महिलाओं ने एक रैली में भाग लिया था या फिर एक रैली का आयोजन किया था और इस रैली में अपने हक की बात की थी। मतलब इनकी मांग ये थी कि नौकरी में जितने घंटे काम कराया जाता है उतना उनको उसके पैसे नहीं दिए जाते। तो एक तो नौकरी में जो ये घंटे हैं, तो नौकरी में जो ये काम के घंटे हैं इनको कम किया जाए और वेतन भी उस हिसाब से इनको दिया जाए। तो ये इन्होंने मांग की थी 1908 में न्यूयॉर्क की एक रैली में, और साथ ही साथ ये भी आ, मांग की थी कि उनको वोट देने का भी अधिकार दिया जाए या फिर उनको मिले। तो इस आंदोलन के एक साल बाद ही अमेरिका में जो सोशलिस्ट पार्टी थी इन्होंने पहले नेशनल विमेन डे की घोषणा की थी, ठीक है। तो ये अन्य डिटेल भी थोड़ा सा याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस सेलिब्रेट करते हैं या फिर मनाते हैं, आपको याद रखना है। देश में हर साल 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 2023 की थीम क्या थी? तो वैक्सीन हर किसी के लिए काम करती है या फिर वैक्सीन वर्क फॉर एवरीवन, ये इसकी थीम थी, आपको याद रखना है, ठीक है। इस दिन को मनाने की शुरुआत साल उन्नीस सौ पंचानवे से हुई थी, 1995 से हुई थी। इसके अलावा भारत में वर्ष 1995 में ही इसी दिन 16 मार्च को पोलियो की वैक्सीन की पहली खुराक दी गई थी, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण डेट है और इसकी थीम भी आपको याद रखनी है। इसके अलावा राष्ट्रीय जो वैक्सीन दिवस हम सेलिब्रेट करते हैं इसका महत्व क्या है? तो इस दिन की शुरुआत भले ही बच्चों की वैक्सीन के साथ हुई थी कि बच्चों को हम वैक्सीन देते हैं, लेकिन इसका महत्व इससे कहीं ज़्यादा है। खासतौर पर अभी कोविड के टाइम पे आपको वैक्सीन का महत्व समझ में आया आया होगा कि हर एक इंसान को वैक्सीन कितनी कंपलसरी थी, ठीक है। दरअसल जो टीका होता है सिर्फ बच्चों के लिए नहीं होता बल्कि बड़े बूढ़ों के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। तो लोगों को इस वैक्सीन का महत्व समझाने के लिए है, तो लोगों को इस वैक्सीन का महत्व समझाने के लिए ही हम इस दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। जो वैक्सीन होती हैं अलग-अलग खतरनाक बीमारियों, रोगों को रोकने में प्रभावी होती हैं, तो ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, 22 मार्च को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस या फिर वर्ल्ड वाटर डे के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं 22 मार्च को, आपको याद रखना है, ठीक है। तो जल के महत्व को बताने के लिए, इसके महत्व को उजागर करने के लिए 22 मार्च को हम विश्व जल दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, आपको याद रखना है। यदि हम इस वर्ष की थीम की बात करें तो जल और स्वच्छता संकट को हल करने के लिए परिवर्तन में तेजी लाना इस बार की थीम थी। इसके अलावा इसका उद्देश्य क्या है? तो सभी देशों में स्वच्छ एवं सुरक्षित जल की उपलब्धता को सुनिश्चित करवाना, साथ ही जल संरक्षण के महत्व पर भी ध्यान केंद्रित करना इसका उद्देश्य है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इसके इतिहास की यदि हम बात करें तो ब्राज़ील में रियो डी जेनेरियो में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में आयोजित पर्यावरण तथा विकास संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन द्वारा आयोजित कार्यक्रम में विश्व जल दिवस मनाने की पहल की गई थी, ठीक है। लेकिन 1992 में उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक प्रस्ताव अपनाया जिसके द्वारा प्रत्येक वर्ष 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाने की घोषणा की गई, ठीक है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी याद रखिए, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस या फिर वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। इसको हम विश्व धरोहर दिवस के नाम से भी जानते हैं, ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए इस दिन को स्मारकों और स्थलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के नाम से भी जाना जाता है, आपको याद रखना है, स्मारकों और स्थलों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ना। विश्व विरासत दिवस पूछ ले, धरोहर दिवस पूछ ले, स्मारकों और स्थलों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस पूछ ले, कुछ भी पूछ ले, एक ही बात है, आपको याद रखना है। 18 अप्रैल के दिन हम इसको सेलिब्रेट करते हैं। थीम की यदि हम बात करें 2023 की तो विरासत परिवर्तन इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। इसके अलावा इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? तो पूरे विश्व में मानव सभ्यता से जुड़े ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों के महत्व और उनके अस्तित्व के संभावित खतरों और उनके संरक्षण के प्रति जागरूकता लेके आना इसका उद्देश्य है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व पृथ्वी दिवस 2023 की थीम क्या थी या फिर इसका विषय क्या था? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारे ग्रह में निवेश, इन्वेस्टिंग इन our planet, इसका उद्देश्य था, आपको याद रखना। काफी महत्वपूर्ण डे है, बार बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है। इसके अलावा 22 अप्रैल को हम विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। इस दिस, इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? तो पृथ्वी के संरक्षण और पर्यावरण को लेकर लोगों के बीच जागरूकता पैदा करना इसका उद्देश्य है। इसके अलावा इस दिवस को मनाने की शुरुआत पहले 1970 में अमेरिकी सीनेटर गेलार्ड नेल्सन ने की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 25 अप्रैल को हम विश्व मलेरिया दिवस सेलिब्रेट करते हैं, याद रखना है। इसके अलावा इसकी स्थापना विश्व स्वास्थ्य संगठन W H O World Health Organization के द्वारा वर्ष 2007 में जो मलेरिया के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए की थी, आपको याद रखना है। विश्व मलेरिया दिवस 2023 की थीम शून्य मलेरिया का समय, निवेश, नवाचार और कार्यान्वयन है, आपको याद रखना है। ठीक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। आप कमेंट में आपको आंसर देना है कि जो डब्ल्यू एच ओ है इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। ये दो आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देखना है। कई बार हमने प्रीवियस लेक्चर्स में इनके बारे में डिस्कस किया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन है, 13 मई 2023 को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में हम इस डे को सेलिब्रेट करते हैं, 13 मई को, आपको याद रखना है। याद रखिएगा प्रत्येक वर्ष मई और अक्टूबर महीने के हर दूसरे शनिवार का जो दिन होता है इसको हम विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, कोई फिक्स डे नहीं है, आपको याद रखना है। मई और अक्टूबर का जो दूसरा शनिवार होता है इस दिन हम प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इसके अलावा 2023 में यह 13 मई को सेलिब्रेट किया गया। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। थीम की यदि हम बात करें 2023 की थीम क्या थी, विषय क्या था, तो जल और प्रवासी पक्षियों के लिए इसका महत्व थीम थी, आपको याद रखना है। यह प्रवासी पक्षियों, उनके संरक्षण की आवश्यकता और उनके आवास के संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए आयोजित एक वैश्विक अभियान है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम क्या थी या फिर विषय क्या था? तो प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान इसका उद्देश्य था, आपको याद रखना है। ठीक है, देखिए विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण हेतु पूरे विश्व में 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। वर्ष 1972 में पर्यावरण के प्रति वैश्विक स्तर पर राजनीतिक और सामाजिक जागृति लाने हेतु इस दिवस को मनाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र के द्वारा की गई थी। इसके अलावा वर्ष 1972 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव पर्यावरण विषय पर संयुक्त राष्ट्र महासभा का आयोजन हुआ 5 से 16 जून 1972 को, और इसी चर्चा के दौरान विश्व पर्यावरण दिवस का सुझाव भी दिया गया था। 5 जून 1973 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस सेलिब्रेट किया गया। तो ये अन्य डिटेल भी याद रखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है। तो 21 जून को हम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, आपको याद रखना है। इसके अलावा 21 जून को नौवां अंतर्राष्ट्रीय जो योग दिवस है देश भर में मनाया गया, और इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की जो, जो थीम थी वो क्या थी? वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, ये इसकी थीम थी। काफ़ी महत्वपूर्ण है, डेफिनेटली आपके अपकमिंग एग्जाम्स में देखने को मिलेगा। जो ये थीम है ये भारत की सांस्कृतिक और सामाजिक विरासत पर प्रकाश डालती है और एकता को भी बढ़ावा देती है। इसके अलावा वर्ष 2014 में आयोजित संयुक्त राष्ट्र महासभा के 69th सत्र के उद्घाटन के दौरान भारत द्वारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का विचार, विचार प्रस्तावित किया गया था। तत्पश्चात संयुक्त राष्ट्र ने दिसंबर 2014 में एक प्रस्ताव पारित करके 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में घोषित किया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण डिटेल है, आपको ध्यान से नोट डाउन करनी है।
ठीक है, यहाँ से डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। चूंकि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है, भारत के सुझाव पर मनाया जाता है, इसलिए और महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस में थीम क्या थी? तो इसका आंसर हो जाएगा लेट्स मूव, जो है ये वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस की थीम थी, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए हम थोड़ा डिटेल भी देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस हर साल 23 जून को मनाया जाता है। यह दिन खेल, स्वास्थ्य और एकजुटता का जश्न मनाने का दिन है। इसका उद्देश्य लोगों के जीवन में खेल और खेलों के महत्व को चिन्हित करने और उम्र, लिंग, जाति या धर्म के बावजूद दुनिया भर में खेलों और खेलों में भागीदारी को बढ़ावा देना है। पहला ओलंपिक दिवस जो था ये 23 जून 1948 को सेलिब्रेट किया गया था। ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण डे है, अक्सर एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो सांख्यिकी और आर्थिक योजना निर्माण के क्षेत्र में प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस द्वारा किए गए उल्लेखनीय योगदान के सम्मान में भारत सरकार द्वारा 2007 से प्रत्येक वर्ष उनकी जयंती 29 जून को सांख्यिकी दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है या फिर मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम क्या थी, विषय क्या था? तो सतत विकास लक्ष्यों की निगरानी के लिए राज्य संकेतक ढांचे को राष्ट्रीय संकेतक ढांचे के साथ संरेखित करना इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। पीसी महालनोबिस को भारतीय सांख्यिकी का पिता भी कहा जाता है, तो ये कुछ डिटेल भी याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण डे है, यहाँ से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? तो जनसंख्या वृद्धि में जो चुनौती है और इसके परिणाम जो हैं इसके बारे में जागरूकता बढ़ाना, व्यक्तियों को शिक्षित करना, इस बारे में ये इसका उद्देश्य है, आपको याद रखना है, ताकि विश्व की जो ये जनसंख्या है इसको हम नियंत्रित कर सकें, कंट्रोल कर सकें। इस वर्ष की थीम क्या थी? तो लैंगिक समानता की शक्ति को उजागर करना, हमारी दुनिया की अनंत संभावना को खोलने के लिए महिलाओं और लड़कियों की आवाज़ को ऊपर उठाना इसका उद्देश्य था, आपको याद रखना है। यह दिवस 1989 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की गवर्निंग काउंसिल द्वारा स्थापित किया गया। यह दिवस 11 जुलाई 1987 को विश्व की जनसंख्या 5 अरब होने से प्रेरित था। ठीक है, आपको याद रखना है। पहला विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई 1990 को मनाया गया था। ठीक है, तो थीम याद रख लीजिए, डे याद रख लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन बार बार यहाँ से रिपीट होता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया जाता है, या फिर इस दिन को हम सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल जस्टिस डे के रूप में। इसके अलावा इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय दिवस या फिर अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस के राम के रूप में भी जाना जाता है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय प्रणाली स्थापित करने और पीड़ितों के अधिकार को बढ़ावा देने का एक दिवस है या फिर डे है, आपको याद रखना है। यदि हम थीम की बात करें तो सामाजिक न्याय के लिए बाधाओं पर काबू पाना और अवसरों को उजागर करना इसकी थीम है, उद्देश्य है, आपको याद रखना है। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, 29 अगस्त को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है राष्ट्रीय खेल दिवस को हम 29 अगस्त के दिन सेलिब्रेट करते हैं। मेजर ध्यानचंद की ये जयंती है 29 अगस्त, इस दिन को ही हम राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, जो मेजर ध्यानचंद हैं इनको हम द विजार्ड या फिर द मैजिशियन के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसके अलावा इस दिन को सेलिब्रेट करने का उद्देश्य क्या है? तो खेल की भावना के बारे में जागरूकता फैलाना, विभिन्न खेलों के संदेश का प्रचार करने के उद्देश्य से वर्ष 2012 में एक दिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई थी। इस प्रकार 29 अगस्त 1912 को पहला राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। इसके अलावा देखिए, खेल की भावना के बारे में जागरूकता फैलाने और विभिन्न खेलों के संदेश का प्रचार करने के उद्देश्य से वर्ष 2012 में एक दिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई थी। इस प्रकार 29 अगस्त 2012 को पहला राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया था। तो ये कुछ डिटेल याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस दिन अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 8 सितंबर को हम अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस या फिर इंटरनेशनल लिटरेसी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, 8 सितंबर की ये डेट आपको याद रखना है। इसके उद्देश्य की बात करें तो मानव अधिकारों के लिए साक्षरता के महत्व को प्रोत्साहित करना, साक्षर और सतत समाज को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। थीम के लिए हम बात करें तो परिवर्तनशील दुनिया के लिए साक्षरता को बढ़ावा देना, टिकाऊ और शांतिपूर्ण समाज की नींव का निर्माण करना इसका उद्देश्य है। इसके अलावा यूनेस्को द्वारा नवंबर 1965 में ये निर्णय लिया गया था कि प्रत्येक वर्ष 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करेंगे और पहली बार साक्षरता दिवस 1966 में सेलिब्रेट किया गया था। ठीक है, सारी डिटेल याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 15 सितंबर को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं, इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। देखिए 2023 की हम इस डे की यदि हम थीम की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या थी? तो एम्पावरिंग द नेक्स्ट जनरेशन इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा पारित एक प्रस्ताव द्वारा 2007 में इसको स्थापित किया गया। यह दुनिया भर के समाजों और आकार देने में लोकतंत्र की आवश्यक भूमिका को याद दिलाता है। वर्ष 2008 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया था, सेलिब्रेट किया गया था, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। विश्व ओजोन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर सितंबर को हम वर्ल्ड ओजोन डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, आपको याद रखना है। काफ़ी महत्वपूर्ण डे है, बार बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होता है। देखिए विश्व ओजोन दिवस, जिसे ओजोन परत के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में हम मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, प्रतिवर्ष 16 सितंबर को हम मनाते हैं। यह दिवस ओजोन परत के बारे में लोगों को जागरूक करने के साथ ही इसे बचाने के समाधान और ध्यान एकत्रित करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस 2023 की थीम क्या थी? तो थीम की बात करें तो Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change, है ना। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आप जानते ही होंगे, ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित था। ठीक है, तो ये थीम भी आपको याद रखनी है। 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को संयुक्त राष्ट्र और 45 अन्य देशों ने मिलकर के कनाडा के मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए ताकि ओजोन परत को खत्म होने से बचाया जा सके। इस प्रकार दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 16 सितंबर को ओजोन दिवस के रूप में घोषित किया गया। तो कुछ अन्य डिटेल है आपको याद रखनी है, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 सितंबर को विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। तो इस दिवस को मनाने का उद्देश्य मनुष्यों और, और उनके पर्यावरण के बीच जो जटिल संबंध हैं इनको उजागर करने के उद्देश्य से इसको हम मनाते हैं, आपको याद रखना है। इसके अलावा थीम की यदि हम बात करें तो global environmental public health standing up to protect everyone health each and every day, इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यटन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो सत-, तो 27 सितंबर को हम विश्व पर्यटन दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा विभिन्न हिस्सों में पर्यटन को बढ़ावा देने और उस पर ध्यान केंद्रित करने के उद्देश्य से इसको हम सेलिब्रेट करते हैं। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा शुरू किया गया था ये, आपको याद रखना है। और इस विश्व पर्यटन दिवस 2023 की थीम क्या थी? तो पर्यटन और हरित निवेश इसकी थीम थी। विश्व पर्यटन संगठन ने 1979 में विश्व पर्यटन दिवस की शुरुआत की थी। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस प्रतिवर्ष किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है या फिर मनाया जाता है? तो 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस या फिर वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, थीम की यदि हम बात करें तो महिला और आईपी त्वरित नवाचार और रचनात्मक, इसकी थीम थी, आपको याद रखना है। चलिए अब देखिए कुछ अन्य जो महत्वपूर्ण डे हैं उनको भी हम वन लाइनर में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि 21 सितंबर है, ये अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाते हैं। इसकी थीम क्या थी? तो actions for peace our ambition for the global goals, इसकी थीम थी। 20 जून को हम विश्व शरणार्थी दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इसकी थीम क्या थी? घर से दूर, घर से दूर आशा, इसकी थीम थी। 12 जून को हम विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इसकी थीम थी सभी के लिए सामाजिक न्याय, बाल श्रम का अंत। 8 जून को हम विश्व महासागर दिवस के रूप में मनाते हैं। इसकी थीम क्या थी? तो planet ocean the tides are changing, इसकी थीम थी। 15 मार्च की बात करें तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। Empowering consumers through clean energy transition, इसकी थीम थी। 28 फरवरी को हम राष्ट्रीय science day, national science day या फिर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाते हैं। इसकी थीम थी global science for global wellbeing. ठीक है, 2 फरवरी को हम विश्व आर्द्रभूमि दिवस के रूप में मनाते हैं। इसकी थीम थी it's time for wetland restoration. 16 अक्टूबर को हम विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाते हैं। इसकी थीम थी लीव नो वन बिहाइंड 26 अगस्त को हम महिला समानता दिवस के रूप में मनाते हैं, इसकी थीम थी एम्ब्रेस इक्वलिटी। ठीक है, तो ये कुछ अन्य जो डेज हैं इनको भी याद रखिएगा, इनकी थीम भी याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन देखने को हमें मिलते हैं। जाते जाते आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ कि संविधान दिवस या फिर राष्ट्रीय विधि, विधि दिवस कब हम सेलिब्रेट करते हैं, कब मनाते हैं, इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। ठीक है, चलिए तो फिलहाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। जितने भी ये महत्वपूर्ण डेज एंड थीम थे 2023 के, ये मैंने आपको डिस्कस करा दी हैं। आई थिंक आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। ठीक है, तो ध्यान से आपको सारी डिटेल को नोट डाउन करना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। डेफिनेटली आपके अपकमिंग एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। यदि वीडियो लेक्चर पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। जो भी क्वेश्चन मैंने सेशन के दौरान आपसे पूछे हैं इसका आप कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दीजिए, मैं आप सभी के कमेंट पढ़ता हूँ। तो मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।